Hi everyone, welcome to my channel eat with Daljeet. तो मैं आज आप लोगों के लिए बहुत ही क्विक सी रेसिपी लेके आई हूँ, कुकर में pasta, जो कि बहुत जल्दी बन के तैयार होता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चले रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर एक कुकर लिया है जिसे मैंने मीडियम फ्लेम पर रखा है। फिर मैं इसमें दो से तीन टेबल स्पून oil डालूँगी। इसमें मैं रफली चॉप करके प्याज डालूँगी और एक Meggi Masala का packet डालूँगी और थोड़े से हल्दी डालूँगी। यहाँ पर एक हाफ बाउल भर के मैं Tomato Puree डालूँगी और हिलाते हुए एक मिनट के लिए कुक कर लूँगी। यहाँ पर मैं कम मसाले ले रही हूँ क्योंकि मैं मेरी बच्ची के लिए कुक कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा मसाले भी डाल सकते हैं। फिर मैं यहाँ नमक डालूँगी स्वाद अनुसार और एक बाउल भर के pasta डाल रही हूँ। यहाँ पर एक बाउल pasta डाला था, इसलिए हम एक से डेढ़ बाउल भर के पानी डालेंगे और इसको एक उबाली आने तक कुक कर लेंगे। अब यहाँ पर मैं हाफ बाउल भर के शिमला मिर्ची डालूँगी और हाफ बाउल भर के Paneer डालूँगी। आपके यहाँ और वेजिटेबल्स हो तो आप और वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं। फिर मैं इसे बिल्कुल स्लो हाथों से हिला के दो विसल आने तक कुक कर लूँगी। अब जो हमारे pasta है उसके दो विसल हो चुकी है और जो हमारा pasta है वो पक चुका है। अब हम कुकर का ढक्कन खोल के देखेंगे और जो हमारा pasta है वो पूरी तरीके से कुक हो चुका है। अब हम इसे सर्व करेंगे गर्मा-गर्म। ऐसी और अच्छी रेसिपीज़ के लिए प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Bye bye.